हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ओमाई गॉड आकाश टीना बच्चे नहीं है मैं बार फिर से फोन करता हूँ गाड़ी यहीं पर है तो दोनों बच्चे भी यहीं पर होने चाहिए कैसे डराओनी जगाय कितना घना जंगल है यह पताने टीना और आकाश को यह गाड़ी रोखने की क्या ज़रूरती कि दोनों में से किसी कभी फोन नहीं लग रहा है लूट पार्ट का मामला तो नहीं लगता है बाईसाब बच्चों को सारा सबान जबस्द कारी में है एसे बीच सड़क पे बच्चे गड़े चुड़के गए कहां समझ में नियारा मेरे दुनों बच्चे कहां चले गए क्या होगे उनको मीरा मीरा कुछ नहीं होगा हमारे बच्चों को शांती रखो घबराऊ मत आओ यहीं कहीं आसवास देखते हैं आकाश दीना आकाश मेरी आ कि वाई साम कहीं कोई कुछ भी नहीं हो यहां पर नजर नहीं आ रहे हैं चुप हो जाओ हााहि है। यह कहुनिए कहां दो गान दो जाओ जाहाँ जाह यहां ह penetrate कि कुलों आवाज बिल्कुल नहीं कर्या हुआ जाएगी को ना जाएगी को ना जाएगी को ना जाएगी कर्यों ना जाएगी हुआ जाएगी याने जाएगी जाले ङुझ जाएगी जाले हुआद जाएगे भासा जाएगी माजय की माजय की माजय की और तब ही एक ओर अई है उसका उसका सर नहीं था ौह मुझें भार्ण यूझे मर्ने आई थी उसका कठा सर उसके हाथ में था वो मुझे मार डालेगी, वो मुझे मार डालेगी, बचालो मुझे, वो मुझे मार डालेगी यह क्या हो गया मेरी वच्छलाको, कैसे बरताफ कर रही है, अब क्या करूँ वे सर्, उसके बाद क्या हो, उसके बाद वो, वो कटे सरवाली औरत मेरी तरफ गूम गई, मैं, मैं ढरके होजे से पीचे हट गई, वो मेरी तरफ बढ़ती रही, वो, अपना कटर सर्, मेरी मेरी चाहिया की तरफ एक, नहीं, डॉक्तर सब, क्या हुआ है मेरी वाइफ को, मिस्टर नमित, देखिए ना, डॉक्तर साथ क्या किया वच्छला जी ने, दस इंजेक्शन दे चुका हूँ, शान कर दे के लिए, लेकिन कोई अच्छली नहीं हो रहा ह लेकिन, हुआ क्या है वच्छला को, इनका दिमाग एक सरकटी औरत के बारे में सोचा है, उसकी चाल-टाल, उसका रवया, और पतानी क्या-क्या, क्या-क्या इसके दिमाग में गुजगया है, ओ माइगाद, दॉक्तर साब, मेरी वाइफ ठीक तो हो जाएगी ना, कुछ कह सकते हैं, लेकिन ये चेंजज आपने इनने कब महसूस की, कल रात, वच्छला की गाड़ी दहलिया रोट पे खराब हो गई थी, मैं इसे लेने वहाँ गया, तब से इसकी हालत ऐसी है, देखें, मिस्टर नमेट, इनकी हालत बहुत नाजोग है, मेरी मानिये तो इनने फॉर रोपे हुआ है, श्रावन, हमने कहीं वहाँ से आकर कुछ गल्ती तो नहीं की ना, अब हमारे बच्चे कैसे मिलेंगे, मुझे तो लगता है, उस खुनी औरत ने कुछ कर दिया है, टिना और आकाश को, बाई साब, मुझे लगता है, कमपलेट लिगवा देनी चाहिए, पत यह इस तरह से दर्वाजा कौन पीठ रहा है, मैं, मैं देखता हूँ, कर दो लिगवा है, मैं जाना, जाना, टिना अंटा, टिना वर गएठ,ला अएठ, कि मी के ऐ सहर दों, इसा इसका अढ़ती है, इसा रखाभी है इस जब एक सी तुपíला मैं निखाव्त निखाँ भाईसा और सम्क फूराइल निनताक, एटा कुछ उस plays क्उया बेटा में आकाश कित थाugen मैं रखेलों है क्या हुआज तुपार पाइज का दून herby डेना आखे खुलो बेटा, आखे बंद मत कर बेटा, डेना क्या हुआ तुम्हें? तुम्हें हुआ है, हमें रूख रहे हैं यह गए रहा? तीना, तीना बेड़ आगके को लो बेड़ देड़ तीना, तो लो में शूर के लिए इजा सक्टी नहीं डॉक्टर साब, मैं अपनी वाइब को किसी भी हॉस्पिटल में एड्मिड नहीं करने वाला आप से पहले भी चार ओर डॉक्टर ने मुझे यही एड्वाइज दिया आप मेरी वद्सला का इलाज मेरे घर पर ही कीजिए ना डॉक्टर साब मैं अपनी वद्सला को अपने जाल लगा आप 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आई इस तरफ यहां पर आई यहां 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 यहीं गड़ है यह तो यहां पर जबरस हाता पाई और तोड़ फोड़ होगी है जारो तरफ कोन कि सामान बिखरा पड़ा है इस्टामन आपको कल रात्या में खबर कर देनी चुछिए थी इसार नमीद के शरीफ इतना खुन देखा कि अमें डर गया था यहां यहां जिस किसी भी हत्यार से विक्तिन पर हमला किया गया है वह हत्यार काफी तीज भार वाला होगा तालूं के सब आपको कैसे पता चला तेखो यह देखो यह चोटी चोटी बूल्दे बोख्रेयों खुनती यह एक भार में एक सिद्धी तरह किसी चाकू या चोटे खंजर का इस्तमाल किया गया है पता नहीं जिसको भी इसने मारा है वो जिन्दा है यह नहीं और यह खुन से सनेवे पाओ के निशान पर दुगर के त यह उसे तो कुछ नहीं हो गया अभी जी एक देगादर सर यह पेरो के निशान तो आगया आगे दुंगले होते जा रहे है इसका अमने को चेकर हो बेड़ पुदो कोई खुण्दीगे? कौनतो, पाराओ, बाहराओ सर, सर यही है मेरी टीना और आकाश की गाड़ी यही पर मेरे बच्चों पर वो मुसीबत आए थी सर वो उस जगा पे खड़ी थी वो भयानक दिखने वाली लड़की हाँ सर उसी ने हमारी बेटी को मार डाला है और वही हमारे बेटे आकाश को लेकर गई है सर सर काड़ी के अंगर तो सब ठीठा की लग रहा है और सर भात अपाई के भी कोई निशान नहीं अश्त अच्छा हाँ सबड़क पर भी जएसा लगने रहा है कि कुछ हुआ है कर टीना ने एगजेक्टली क्या का जाए सर सर वो बता रही कि सबचा लो यह को बचालो कर बचालो लो बचालो मदलः क्या हो आकाश को वो ठीक तो है ना सब्सक्राइब कर दो नियुक्राइब कर दो सकता है कि शायद आकाश अभी पी उस औरत के कब से नो और टीना किसी भी तरीके से वहां से भाग कियो हो सकता है मुझ जो कोई भी लड़की है शायद आकाश को जंगल में ले गई होगी हां सर हो सकता है आकाश अभी तक जंगल में हो चल के देख लेते हैं सर हम भी चलते हैं आपके साथ ने आप लोग यहीं रोकिए जंगल थोड़ा फ़तरनाक है एक्चली आप लोग घर जाए कोई भी करता चलता आपको फोन कर देंगे एक कीक है सार की कि डाक्र साब वह अदमी कहा है जो खुझ से लड़पत आपका श्कीटल में अधा था सर व आदमी एंदर है तो आप और शिच में है या अभी बेहुश है नहीं, अभी होश तो आ गया है उसे, मगर थोड़ी बहकी-बहकी बाते कर रहा है क्या हम उनसे मिल सकते हैं? जी, बिल्कुल, आएए नमित आप कौन हो हम दोग C.I.D. से हैं, क्या तुम बता सकते हो कि ये ये तुमारे साथ कैसे हो? मार डाला, मार डाला मुझे मेरी, मेरी वच्छला ने मुझे मार डाला मुझे अमन से, मुझे, मुझे रोज, रोज बिखती थी पर मैंने कभी भी उससे उसे नहीं घूरा है हाँ, सर, मैं हमेशा इस बिज्चारी की दर्दभरी आवाज सुनता था मैं समझ जोता था कि बाभी जी का बेलन इसके सर पर बज़ रहा है नमित, हम तुम्हारे पत्नी से मिल चुके हैं कुछ न कुछ तो गरबर हुआ है उसके साथ लेकिन अचानक वह ऐसा बरताफ क्यों करने लगी मगवान पता नहीं पता नहीं जब से दाहिलिया रोड से आई ही किसी सरकटी औरत के बारे में बात करती है और किसी पर भी टूट पड़ती है जैसे चान ले लेगी वह किसी की भी फिर दाहिलिया रोड मतलब जो भी करवड है वो इस दाहिलिया रोड पे ही है झाल झाल यह तो बिल्कुल फोरेर फिल्म की दरा बंगला है जंगल के बीच में तित्ता सुल्चान है ज़ता ये टीना और आकाश सी घर में आया होंगे ज्यादा फिल्में मत देखा करो बहुत अच्छा लगा इतने सुंसान जंगल में भी कोई हमें मिलने आया है एनिवेस मेरा नाम डीके है और ये मेरी धरम पतनी रागने आप लोग अंदर आईए बाहर क्यों खड़े हैं आई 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 सर ये लोग तो बहुत अजीव हैं ये तो हम लोग से बात करें ये तो हम लोग इनके रिश्चदार है आप अपी अच्छा गर है थैंक्यू आज परस दूसरा कोई घर नहीं दिख रहा है तो इतने सुंसान जंगल में आपने घर बनाया है गर। पनाया नहीं है सर खरीधा वो क्या है कि हम दोनों पतिपत्नी तलाकार है और अपनी सौच की आकार को पूरा करने के लिए हमें शान्ती और एकांथ की सखसरूरत रहती है जी हां सर यही हमारा घर भी है और हमारी दुनिया भी है और हम आपको एक बात और बताना चाहूंगा हम लोग रहते जरूर इस उनसान इलाके में है लेकिन कला के क्षेत्र में हमारा बाग बड़ा नाम है कब करीदा अपने इह कर बहुत साल पेले पूसरीदा तो अब तो ध्यान जीए कि काप खरीदा था हम यह तो याद होगा की कल को यहां पर कॉन आया था एँ पल्कुल लेक dalत तो यहां कोई था सिर्श thrilling life प्र डराय आग ध्यान दीजिए और सोच के बताईए क्या इन दोनों में से कोई भी कल यहाँ आया था? नहीं मडम, इनको हमने पहले कभी नहीं देखा यह है गाम यह कौन है? यह हमारी बेटी अंचिता 14 जुलाई 2013 को प्लेग के वज़े से इसकी मृत्तिय हो गे थी बहुत याद आती है, हम हमारी बेटी के हम लुग अपसे कितने सारे सवाल बुचे जा रहे हैं आप नहीं पूचेंगे कि हम लोग कॉण हैं और.. क्यो इतने सारे सवाल कर रहे हैं आपसे कॉण है आप लोग? अब बता दीजिए कॉणे कहान है नहीं, कोई नहीं है? नहीं, कोई है आया तो इस तरह भी था कहीं, अमें देखकर छोपतो नहीं गया हो सकता है अकाज भी उसी का साथ ही होगा शायद देखते हैं अफिं थीज देखकर वटी देखते है कि यकी है अॉब में थास अहा हॉब कर नीचे, कर नीचे, कर नीचे, कर नीचे, कौन अदम, क्या कर नीचे उस गर के अंदर, हसी या नीचे भेगो, टीना को तुमने मारा था ना? प अकाश काई, शूद, टीरे बोलो, वो तुमारा वहारे पीचे कडि ये, कौन है वहारे पीचे है? कोई नहीं है, लगता रिखा हुला उसका तुम्हारे पीछे बिना सरवाली औरत अपना सर हाथ में लेके दिखा रही है सर यह वो सिरकटी आउट की बात करी है तो वचला जिसी बहते गर रही है हमारे पीछे कोई नहीं है किसकी बात कर रही है तुम करेकर कर द Kathias भुआ है। सुस्क्रस्ते ब से घरिए फॉर्दन करुँआ फिरेगी कि थैसे हैं में drug परा न्यूंगोगे फॉर्दन केली रहीं है। अंगर में आढऴर में जोचे के चंई चंई चंग है। आपको नहीं लिखा, आप भी वही सोच नहीं जो मैं सोच लूँ यह सर्म, पर यह है क्या? थोड़ा वाप तो पता चला है, फूरा तो टेस्ट होने के बाद पता चलेगा सर्म, मुझे लगता है कि आप यह कलर एरियास देख रहे हैं, यह ब्रेन टेली की नर्व्स की तरफ आ रहा है, इन दोनों औरतों के दिमाग के साथ छेड़चाड़ी की गई है सर्म, इनकी याद़ाश से छेड़चाड की गई है, इनको नाच्रल रोग या दिमागी बिमारी नहीं, इनकी तो मेमरी ही बदल दी गई है मतलब यह के आर्टिफिशल मेमरी बढ़ दी गई है इनकी दिमाग आए? यह सर्म, इनकी दिमाग नहीं नहींता, क्यों का एल्सां के बच्पन से लेकर बड़े होने उसके जिंदगी की तमाम यादें उसके दिमाग में एक डिस्की तरह से जमा हो जाती है कुछ, किस तरह से? और फिर कोई एक दिन गर्दन के पीछे ऐसा इंजेक्शन लगा देता है यह देखे यह देख रहे हैं? जिससे ब्रेन में कमपार्टमेंट्स बन जाते हैं और जिंदकी की सारी याद ब्लॉक हो जाती है इंसान एक सेमी कॉंशिस टेट में चला जाते है आदी बेहोशी की हालत में कि पारद फेक्या होता है इसमें इंसान के दिमाग को सुन कर देने वाला ड्रग दिया जाता है इंसान अगला पिछला सब भूल जाता है आप सुन सकते हो, समझ सकते हो लेकिन आप रियक्त नहीं कर सकते और फिर इस हालत में उसको एक कटी सीर वाली और दिखाई जाती है और उसके कानों में बार बार ये बाते ही सुनाई जाती है कि ये लोग आपको मानने वाले है और ये सारे इंसान आपकी दुश्मन है और आपको उनको मार देना है जितना कि ब्रग के असर की वज़े से दिमाग कुछ इस तरीके का दिखाय देने लगता है हर याद को दबा कर सप्रेस करके उसे सिर्फ उतना ही इससा याद करने के लिए दिया जाता है जितना कि ब्योशी के आलत में उसे सुनाया या दिखाया गया था सर यानि कि इन दोनों औरतों ने सच में एक सरकटी औरत को देखा और होश में आने के बाद दोनों को सिर्फ उतना ही आदे बिल्कुल परना सोचो दो नड़किया जो एक तूसरे को जानती नहीं पहचानती नहीं वो यह की समय पर एक जैसी बात कैसे सोच सती है मतलब इनकी मेमेरीज को बदल दिया गया है कौन ड्रक्स कौन सा इस्तमाल किया गया गया इनकी पर आपको याद नहीं रहेगा क्या आप है कौन और आपको उतना ही याद रहेगा जितना आपको बताया जाएगा हमारे टेस्ट में भी काफी ऐसे ड्रक्स मिले हैं जो याददाश मिटाने के लिए काफी है पर हाँ इन्हें फलके एलेक्ट्रिक शॉक्स भी दिये कहें मुझे नहीं लगता है ये लड़कियां कभी भी ठीक हो सकती क्योंकि इस बीमारी का अभी तक कोई एंटिडोट एजाद नहीं हुआ है और एकनॉसिस में महीनों लग जाए और फिर भी इस बाद की गारंटी नहीं है कि इनकी खोई हुई मेमुरी एंगे वापस मिल साती है अरे सर ये सब सुन्चुन के मेरा सर फटने लग रहा है सर आप मेरा प्रेन मैपिंग कर लीजे टैलिया रोट के बंगले के मालिक डीके रागनी और सडक पर खड़ी उस लड़की का राज तो अब डैलिया रोट पर जाके ही पता चलेगा तो थोड़ा गोम आते हैं डैलिया रोट किया मारी बेटी अंचिता चौन जुलाई दो हुजार थेरा को प्लेक की वज़े से इसकी मृत्य हो गई तो बही लड़की है टीको रागनी की मारी भी बेटी मेरी मदद कीजिए प्लीज केशिमल मेरे मदद बेट क्या मदद चाहिए आपको मेरी मम्मे पापा आप चानक से भी होश हो गए मैंने बहुत खोशिश की उन्हों उठाने की पर वो नहीं उठे कहा है आया का आपके मम्मे पापा घर पे आके देखिए ना प्लीज पास में है चलिए आई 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 कहां पर है चलिए अच्छा इन नाम से कोई भी रेस्टेशन नहीं ओके ठीके थांक्यो सारे पेंटरस असोसिएशन में फोन का लिया सार मगर डीके और अगणी के नाम से कोई भी रेस्टेशन सब को छूट बोला उसने मुझे तो लगता है उसने अपना नाम भी गलत पता है जेवन्ती, कुछ पता चाल? नई से, अभी तक कुछ भी नहीं पता चला मगर सर, कितने कॉन्फिडेंस से जूट बोल रहे थे दोनों लगता है सर अभी की रास्ता बचे उन्हीं से सच उगलवाना पड़ेगा में जेवन्ती वेले उसकी सारी डीटेल्स एकालते हैं और उठाते हैं से लेकिन सब पता कैसे चलेगा एकाम करो डेली हाउस में जुन की तस्वीरे खीची गई थी वोने करुमिनी डाटा बेस से और मेंसिंग केस फाइल से मैच कर वाके तीको शायद असलियत सामने आजाए आये या एतनी रोश्री कम क्यों है वो घराबादी से दूर है इसलिए बोल्टेश थोड़ा कम है यह देखिये यह दोनों एक साथ कैसे बहुश होग है कई इस लड़की ने तो गुष्ण ने कर दिया खुझा एका सर्थ, डॉल्टेश के सिगनल नहीं मिल रहे है सर कुछ सेकंद्स पहले तक अभीजीत सर और दया सर का फोन देहलिया रोड पे बता रहा था लेकिन अभी लोकेशन नहीं दिख रही है इसका मतलब अभीजीत सर और दया सर को रस्ता रोपने वाली लड़की मिल गई पिर तो डीके और रागनी की सचा ही कभी पता चल जाएगा सर, ही कर दो सर, सर यह है मिसस साक्षी, उस नकली डीके और इलेश की माँ नमस्ते कहां है मेरा बेटा, कहां है इलेश यह ओफिसर कह रहा है उसका नाम डीके है और उसकी एक पत्नी है जिसका नाम है रागनी ये कैसे हो सकता है ये सब जूट है ये नहीं, ये सच है एक छानवीन के दौरान आपके बेटे और उस ओरत से मुलाकात हुई हमारी जो आप डीके और रागनी बने मैठे और उसी छानवीन में मिसिंग कंप्लें से उनकी सच्चाई की बता चली मैम आप हमें बता सकती है कि आपके बेटे इलेश ने अपना नाम बदल के डीके क्यो रख लिया एरा भीका अपना नाम क्यों बदलेगा मुझे इस पारे में कुछ नहीं पता देखिए माताजी वो रागनी और्फ नीता के साथ में कहीं चुपा हुआ बेटा है अब यह औरत को जानती है यह लड़की कौन है और कैसे मेरे बेटे की जिंदगी में आई मुझे कुछ नहीं पता देखिए मैडम उस औरत के माबाब तो मर चुके बस आभी यह बता सकती है के जुलाई 2013 से पहले ऐसा क्या हुआ था जो आपका बेटा घर खोड़कर चला गया है नहीं मेरा बेटा घर खोड़कर नहीं भागा था हाँ इलेश दिमाग की तौर पर बीमार रहता था तो एक बड़े साइको थेरपिस के पास उसका इलाज चालू था और उसी थेरपी की सिटिंग के लिए वो डॉक्टर के क्लिनिक गया था और फिर वो वापस ही नहीं आया अज़र माम यह बतारिये के नाम क्या है इस थेरपी क्लिनिक के दॉक्टर अज़रा प्राइए के दॉक्टर मारो अरो, बचालो घंको, मार डालो मारो, मार डालो, सब दुष्मन है तुम्हारे मारो, मार डालो, बचालो घंको मारो, मार दुष्मन है तुम्हारे मारो, मार डालो, मार ड़ो साथ डुष्मन है तुम्हारे कर देखे, कहा कतार कहा जागे जुड़ा है सर, बहुत लंबा जाल फेला है सर, आज सारे दार कट जाएंगे इसके किसने किया है? बोलो, बोलो किसने किया है? पता कौन है इन खब की पिझे? वह! तुम अश्बिना सर वाली आणत के साथ मिले ओ, ना? मैं नहीं! तुम उस सरकडी आणत के साथ मिले ओ, मैं जानता हूँ, मैं छोड़ूंगा नहीं तुम को, तुम और उस आणता हूँ तो मुझे मारना चाहता है ना, शोड़ोंगा नहीं चुपे और अरोगोंगा चाहता है सुरीयम लुझे खबने कि अधर अरोगोंगा चाहता है हुब झाल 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 सर डालिया रोड यह है वो सकता है अबीजी तो रॉद्य एस्वाधार करूँ धूर्ट में संसर्ट बलके के वुआे हम लोग जाके देख देख दे तुम लोग यह रखो डॉक्टर जाना नहींची है ठीक है चलाओ जाओ कर दे ऐसे अध्य पारलों सेयां, और pada भेश देङ. कार चाहु दोड़ों, अधिस्ट कर दिया करेखके अध्यां! कर दा नए जाली.. कि gat Whatsके? कि एड़ पिले ने! कि एड़ लोग! पृण! नफ! यड़! मेश शाइ! पुण! शाल, रोन मेरता है? कर दो, कर दो हो के आम पहुता हुआ? वह, यहां अटी-डॉर में असर शुरू कर दिया. थोड़ी देर में बोश आजाएगा तो नोको शुक्रमना डॉक्टर सालंके अगर यह दोनों ठीक हुए है तो सिर्फ मेरी वज़े से अगर अपने दिमाग का सही इस्तमाल किया हुथा ना तो एक मुझरिम की तरह इस हालत में नहीं खड़ाते हैं समझे रिकास अंकर आपकी वज़े से मैं भी एक मुझरिम बनके रह गई अभी तो सिर्फ तुम दोनों का गुना सामने आया है जिस दिन तुम दोनों को सजा मिलेगी न उस दिन समझ में आएगा कि गलत रहा पे चलने का अन्जाम क्या होता है हमें दाल्या, दाल्या रोड़वाले पंगलेपे? नहीं यार, नियूरे सेंटर में है भाई और मुझरिम हमारे सामने कड़ा है अच्छा एक लताओ, तुम्हे अधी वो कट्यों सिर्वादी और वो भजाना कामा से तुम्ही सुना थेती? सर वो तो उस वजसला के दिमाग में था और वो जंबली लड़की के दिमाग में भी वो जो हासिया लेके गुम रहे थे अब समझ में आया सच्छी था के मावाप ने भी अपनों को वो ड्रग्स वाला इंजेक्शन लगा दिया था हमारे दिमाग में भी यह सारी बाते बाती गए थे बताओ डॉक्टर विकास, ज्यों किया तुमने इसा? जल्दी बता, वरना हमें तुम्हारा इलाज करना पड़ेगा क्या बताओ? डॉक्टर सालूंके ने सब कुछ तमझातो दिया था मैं दुनिया में तेहल का मचाने वाला ब्रेन मैपिंग एक्सपेरिमेंट करना जाता था विहोशी में मैं लोगो यहां लाता था और उनके उनके ब्रेन से उनकी सोच को निकालकर अपनी सोच बढ़ देता था जरा सूचो कितनी ताकत थी मेरे हाथ में जब वो लोग जागते थे तो उन्हें वही दिखता था और उनके दुमाग में वही ब्रेन की मेमरी थी जो जो मैंने डाली थी उनका ब्रेन वही करता था जो मैं कहता था अतलब कि मैं उनके प्रेन से सब कुछ करा सकता था और तुम दोनों ने भी तो वही किया ना अलिया अंचिता इसने भी गुना में तुम्हारा साथ दिया था मैं इनकी भतीजी हूँ इन्होंने ही मुझे पाला पोसा देके और रागनी मेरे माबाप नहीं है वो घर, डीके, रागनी, मैं ये सारा विकास अंकल का बिचाया हुआ एक जाल था और आकाश, उसकी जाद क्या किया तुम लोगोंने? उसकी ड्रग की डूस जादा हो गए थी उसे ब्रेन हैमरेज हो किया था उसकी मौत का मुझे बहुत अफसोस है तुमारे जैसाद जीनियस डॉक्टर लोगों के दिमागा गलत इस्तमाल करने के चकर में गुनाइकार बन गया तुमारी खोज इंसानित के खिलाफ है वानोन तुमें इसकी जरूर सजा देगा शायद भासी हो कि तुमें वानोन तुमें गए